दोस्तों पूर्मा दिधी मालक्ष्मी को अतिधिक प्रिया है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको पूर्मा के इस सुबब सरपर धनकी देवी मालक्ष्मी को पिसंद कहने वाला एक बहुत ही आसान और असल कारग उपाई बताने जा रही है। इस उपाई को कहने से भगवान पिष्टू के साथी धनकी देवी मालक्ष्मी की असीन करपा प्राप्त होती है। दोस्तों उपाई सही प्रकासी कहने के इस वीडियो को एंट तक अवश्य ही देखें। यह उपाई आपको पूर्मा पर संध्या काल के बाद राती के समय करना है। संध्या बंदन पूर्जन के समय से राती में आप किसी भी समय इस उपाई को अपनी सुवधा के अनुसार कर सकते हैं। उपाई कहने के लिए सबसे पहले मुहात पैधो का सुच भस्त धारन करें। अब आप पांच दीपक लें। इसके लिए आप मिट्टी के आटे के या पीतल के कैसे भी दीपक ले सकते हैं। अगर आटे की दीपक बना रहे हैं तो शुद्धिजन से आटा मणे और आटे में नमक इत्यादी और कुछ भी ना मिलाएं। अब आप पांस दीपक एक प्लेट में डख लें। और इन दीपकों में से चार दीपकों में आप रुई की बाती लगाएं। और एक दीपक में लाल रंग के धागी की बाती लगाएं। अब दोस्तों यह जो लाल रंग की बाती बाला दीपक है इसके इलाबा एक और अन्य दीपक में आपको घी भरना है। आप चाहें तो सभी दीपकों में घी भर सकते हैं लेकिन अगर घी सब में ना भर सकें तो कम से कम इन दो दीपकों में आपको घी अवश्य ही डाला है। आप अपने मंदेर में शुद्धी घी का या किसी अन्य घी का जो भी दिया जलाते हैं आप वह घी इन में भर सकते हैं ध्यान रखें इन दो दीपकों में सरसों का तेल ना डालें अन्य बच्चे दीपकों में आप सरसों का तेल या घी अपने सुवधा नुसार भर सकते हैं आप चाहें तो मीठा तेल जिसे तिल का तेल भी कहते हैं वह भी आप इन दीपकों में डाल सकते हैं दीपक तयार करने के बाद दोस्तों इन दीपकों की ठाल में आप थोड़े से चाबच जावल या फिक ग्याहूं के दाने भी रखने या फिर आप पुश्प की फूल की पत्तियां भी रख सकते हैं अब इस प्लेट को आप अपने मंदिर के पास ले जाएं मंदिर में या फि थोड़े से साबच चावल या ग्याहूं जो आपने रखे हैं उसमें से थोड़े से रखें और उसके उपर इस दीपक को रख दें इस दीपक को आपको भगवान लक्षमी नारायन के सामने इस प्रकार रखना है कि इस दीपक की जो बाती है जो लौ होगी वह उत्तर पूर दिशा के मध्य का जो कौण है जिसे इशान कौण कहा जाता है इस तरफ इस दीपक की लो होनी चाहिए अब आप इस दीपक को जलाएं और एक सुगंदी धूपत्ती भी जलाएं भगवान लक्षमी नारायन को किसी फल मिश्ठान का भोग लगाएं अब भगवान लक्षमी नारायन को समर्पित होती है इसलिए आज की दिन अधिक से अधिक भगवान लक्षमी नारायन का पूचन करना चाहिए भगवान विश्ठों के मंत्र का जाप करने के पश्चाद आप जयमा लक्षमी जयमा लक्षमी का भी 108 बार जाप करें आप उंगलियों पर गिंकर या किसी माला पर भी इन मंत्र का जाप कर सकते हैं इस तरह भगवान लक्षमी नारायन का पूचन करने के पश्चाद अब भगवान लक्षमी नारायन को प्रडाम करें और घर में सुक्सम्रद्धी की प्रात्ता करें दोस्तों पूर्मा की रात को इस तरह भगवान लक्षमी नारायन के सामने इशान कौन की तरफ मुकर दिया जलाने से भगवान लक्ष्मी नारायन की असेव कृपा प्राप्त होती है घर में सुख सम्रध्धी में ब्रध्धी होती है मालक्ष्मी के पास धन में बरक्कत होती है और घर में खुश्या आती है दोस्तों पहला दीपक इस तुलसी जी के पास रखता जलाएं। दीपक रखने से पहले थोड़े सी चावल आप जमीन पर रखें और फिर उसके उपर यह दिया रखता तुलसी जी के पास जलाएं। शास्तों के अनुसार भगवान विश्णों को तुलसी मा अत्यतिक प्रिये हैं। तुलसी जी को मा लक्षमी का ही स्वरूप माना जाता है पूर्मा के दिन भगवान लक्षमी नारायन की किपाप बाप्त कहने के लिए तुलसी जी का पूचन अवश्य ही कहना चाहिए ऐसा कहने से भगवान लक्षमी नारायन अतिशी की ही परसंद हो जाते है और कष्टों से छुटकारा मिलता है दुर्भा के भी सौफा के में बदल जाता है भगवान लक्षमी नारायन और तुलसी मा की करपा से जीवा सुखमे बनता है अगर आपके घर में तुलसी जी ना हो तो आप चाहें तो किसी मंदिर में जाकर भी तुलसी जी के पास ही दीपक जला सकते हैं या फिर आप तुलसी जी का यह जो दीपक है इसे आप अपने मंदिर में ही भगवान लक्ष्मी नारायन के सामने रखकर जलाएं और भगवान लक्ष्मी नारायन को पराम कर तुलसी मा को पराम करें दोस्तों अब जो ये तीसा दीपक है इसे आपको अपने रसोई घर में रख के जलाना है दोस्तों घर में पूजा घर के बाद सबसे पवित्र इस्थान होता है रसोई घर यानि की किचिन आपको पूर्मा की रात को अपने रसोई घर में दीपक अवश्य ही चलाना चाहिए रसोई घर में यह दीपक मा अन्नपोर्णा की नाम से चलाया जाता है दीपक जलाने से पहले छिलिपप थोड़े सी चावल रख उसके उपर यह दीपक रख का जलाए आप मा अन्नपोर्णा को प्रणाम करें और मा से धन्धान्य सुक्सम्रद्धी में ब्रद्धी की प्रात्ना करें पूर्मा की रात्री को इस प्रकार मा अन्नपोर्णा की नाम का दीपक जलाने से मा अन्यपूर्णा की कृपा से घर में अन्यधन की कमी नहीं रहती और घर में सुक्सम्रथी बनी रहती है धन्धाने की भंडार भरे रहते हैं मा अन्यपूर्णा की कृपा से घर में कलेश नहीं होता और खुश्यां आती है दूस्तर चोथा यह जो दीपक है यह दीपक आपको पूर्मा की रात को अपनी घर की छट पर पित्रों के नाम से जलाना है और इस दीपक को आप जमीन पर रखने से पहले थोड़े चावल रख फिर इस दीपक को रखें और दीपक को इस प्रका से रखें दीपक की जो बाती है वह दश्ण यानि की साउत दिशा की तरफ होनी चाहिए क्योंकि दश्ण दिशा पित्रों की दिशा मानी जाती है यहीं पित्र लोग होता है दश्रिंदिशा की तरफ रख इस पर का दीपक जलाने से पित्र प्रसन्न होते हैं और अपना आशिरवात देते हैं पित्रों के मार्ग में रोशनी होती है जिससे पित्रों की करपा प्राप्त होती है पित्रों की करपासे कारियों में आ रही रुकावटें दूर होती हैं पिगड़े कारे भी बनने लग जाते हैं साथ ही पित्र दोर्ष से भी राहत मिलते है दोस्तों अगर आपकी घर पर छट ना हो जैसे कि आप ग्राउंट फ्रो पर रहते हैं और उपर कोई और रहता है तो आप इस दीपक को पित्रों के नाम से अपने घर के आंगन में जला सकते हैं लेकिन अगर आंगन भी ना हो जैसे आप किसी बिल्डिंग में रहते हैं तो आप इस दीपक को अपने घर के अंदर किसी साफ इस्थान जैसे कि पूजा घर का जो कमरा है उस कमरे में या फे किचिन में आप इस दीपक को रखकर जला सकते हैं लेकिन यह दीपक आपको इसी प्रकार रखना है कि इसकी जो लोहे वे दश्चिन दिशा की तरफ होनी चाहिए पित्रों के नाम का दीपक जलाते समय आपको ओमनमो भगवति वासुदेवाय मंतर का ही जाप करते रहना है और भगवान लक्षमी नारायन को प्रडाम कर पित्रों की आत्मा की शांती की प्रात्मा करने है क्योंकि शास्तों में भगवान लक्ष्मी नारायन को ही पित्र देप कहा गया है दोस्तों अब जो आखरी दीपक है यह दीपक आपको पूर्मा की रात्री को अपने घर के मुख्य दर्वाजी के बहार जलाना है दोस्तों शास्तों के अनुसार पूर्मा की रात्री को धर्ती पर मालक्ष्मी भ्रमर करती है इसलिए यह दीपक आपको घर के मुख्य द्वार पर मालक्ष्मी के स्वागत के लिए जलाना है शास्तों के अनुसाद जो भक्त पूर्मा की रात्री को मालक्ष्मी के स्वागत के लिए घर की मुख्यद्वार पर दिया जलाती है मालक्ष्मी अपनी उन भक्तों की घर में बास करती है और जहां मालक्ष्मी का बास होता है वहां से तुक तरित्ता का नाश हो जाता है मालक्ष्मी की कृपा से धनकी कमी नहीं रहती और घर में सुक सम्रथी बनी रहती है दोस्तों दीपक जलाते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है दीपक जलाते समय दीपक रखने से पहले थोड़े से चाबल गैहू या फिर फूल की पत्यां रखकर उसके उपर ही दीपक रखें इसी दीपक को आसल दूह कहा जाता है तब दीपक पर होता है दीपक जलाते समय जूती चपन ना पहने आपका मुह साफ होना चाहिए यानि कि कुल्ला इत्यादी कर लें तमाकू वगेरा भी खाकर दीपक ना जलाएं दोस्तों शास्तों के अनुसार पूर्मा की राते को इस प्रकार दीपक जलाने से घर में सुख सम्रथी आती है भगवान लक्ष्मी नारायन की अस्नीम कृपा प्राप्त होती है जीवन में चली आ रही परिशानियां दूर होती है पित्रों का आशेवार मिलता है बिगडे कारे भी बनने लग जाते है मा अन्म पूर्मा की कृपा से घर में अन्म की कमी नहीं रती और जीवन में खुश्यां आती है प्लीस लाइ शेर और सब्सक्राइब थैंक्स वर वाचिंग